हेलो एवरीवन, I hope, मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, मैं हूँ साकिर खान और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel sakir khan sk boy। तो दोस्तों, आज बात करने वाले हैं जो नई model की ये मशीनें हैं, इनमें बत्तियां बहुत ज़्यादा आती हैं और उन बत्तियों से मालिक भी और ऑपरेटर भी बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। कभी किसी चीज़ की बत्ती तो कभी किसी चीज़ की बत्ती, और उनसे परेशानी ये होती है कि उनमें कोड आता है, बत्ती आती है प्लस में स्क्रीन पर कोड दिखाई देता है और आदमी को ये दिक्कत होती है उस कोड से समझने में कि ये बत्ती है किस चीज़ की और किस चीज़ की नहीं है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखें। आज इन सारी बत्तियों का हम स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे कि ये बत्ती किस चीज़ की है और ये बत्ती किस चीज़ की है, क्या इसका फ़ायदा क्या नुकसान है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम लाते रहते हैं आपके लिए ऐसी ही जेसीबी नॉलेज के वीडियो और काम करने के तरीके के वीडियो। तो दोस्तों, वीडियो को अगर आप सेव करके रखना चाहते हैं तो वीडियो को सेव भी करके रख सकते हैं, क्योंकि जब भी आपकी बत्ती आएगी और आप हमारी वीडियो में देख सकते हैं कि ये बत्ती किस चीज़ की है, किस चीज़ की नहीं है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में नोटिफिकेशन का घंटा भी दबा दें, क्योंकि जब भी हम वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाता है। वीडियो ब-, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं इस कोने वाली बत्ती का। ये अटैचमेंट बत्ती है। जब भी हम अपनी मशीन में कोई ब्रेकर या अन्य एक्स्ट्रा उपकरण जोड़ते हैं तो ये बत्ती उस उपकरण को दर्शाती है कि इसके साथ मशीन में कोई अतिरिक्त उपकरण जोड़ा गया है। नंबर दो, bidirectional auxiliary flow is enable. तो दोस्तों, इसका मतलब है जो भी उपकरण हमने जोड़ा है, अगर उसमें कोई दिक्कत, तकनीकी खराबी आती है तो ये उस तकनीकी खराबी का संकेत देती है। अब बात करते हैं इस अगली बत्ती का, जिस पर लिखा हुआ है पी। तो दोस्तों, ये पार्किंग ब्रेक की बत्ती है। जब भी हम मशीन को कहीं पर स्टॉप करके खड़ा करते हैं और हैंड ब्रेक डालते हैं तो हैंड ब्रेक खड़ा कर देते हैं, तो अगर आप मशीन स्टार्ट करके जब भी चलोगे और हैंड ब्रेक आपने नहीं गेरा है, नीचे नहीं डाला है, छोड़ा है, तो ये पार्किंग की जो पीक की बत्ती है ये आपको संकेत देगी कि पहले हैंड ब्रेक नीचे डालें, तभी मशीन आपकी आगे बढ़ पाएगी। अब बात करते हैं अगली बत्ती की। तो दोस्तों, ये बत्ती है जो आपके रेडिएटर का कूलेंट या पानी है उसका टेम्परेचर, यानी कि उस वो बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है और उसका टेम्परेचर अधिक हो चुका है। अधिक होने का कारण है दोस्तों, या तो आपके रेडिएटर में पानी या कूलेंट बहुत कम मात्रा में है, कम है, और या कोई अन्य कारण भी हो सकता है। अब बात करते हैं अगली बत्ती का। तो दोस्तों ये बत्ती इंजन ऑयल प्रेशर लो की है। जब भी आपकी मशीन का इंजन ऑयल प्रेशर लो होगा तो ये बत्ती आपको संकेत देगी कि इंजन ऑयल प्रेशर लो है। उसका कारण इंजन ऑयल है जो वो कम है या तो या फिर कोई फ़िल्टर वगैरह चौक हो रहा है। तो दोस्तों आपको हमेशा चेक करते रहना चाहिए। अब बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में। तो दोस्तों ये बत्ती आपको बैटरी के नुमा आकार की जो आपको दिखाई दे रही है, ये बत्ती है बैटरी की चार्जिंग वाली। तो दोस्तों आपने हमेशा देखा होगा कि जब भी आप मशीन स्टार्ट करते हैं ये बत्ती ज़रूर जलती है और बाद में ये ऑटोमेटिक बंद हो जाती है। बंद होने का मतलब ये है कि हाँ, आपकी बैटरी चार्ज हो रही है। अगर ये बत्ती कंटिन्यू आपको दिखाई दे तो दोस्तों इसका मतलब है कि आपका जो अल्टरनेटर है या तो वो काम नहीं कर रहा है और बैटरी आपकी चार्ज नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में। ये बत्ती है सीट बेल्ट की। तो दोस्तों मैंने जहाँ तक देखा है कि नई मशीनों में ये सीट बेल्ट की कोई सिस्टम मैंने देखा नहीं है। सीट बेल्ट है ज़रूर, पर उसको हमने कभी लगाया नहीं और तब भी इसका कोई बत्ती वगैरह नहीं आती है। ये सीट बेल्ट की बत्ती है। तो दोस्तों अब बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में, और ये बत्ती है आपके हाइड्रोलिक फ़िल्टर की। तो दोस्तों जब भी आपका हाइड्रोलिक फ़िल्टर चौक हो जाएगा, यानी कि उसमें ज़्यादा कचरा फंस जाएगा और या फिर वो फट जाएगा, क्रैक हो जाएगा, तो ये उसका संकेत देगी, ये हाइड्रोलिक की बत्ती है। नेक्स्ट है एयर कूलर की। तो दोस्तों जब भी आपके मशीन के अंदर आपने देखा होगा कि जो नई मॉडल की मशीनें हैं इनमें एयर कूलर दे रखा है आगे रेडिएटर के ऊपर। जब भी वो एयर को ठंडा नहीं करेगा और जो एयर है उसका टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो ये बत्ती आपको संकेत देगी कि आपका जो एयर है, यानी कि जो इंजन में हवा जाती है उसको एयर कहते हैं, उसका टेम्परेचर बहुत अधिक हो गया है। आपको मशीन को कुछ समय के लिए रेस्ट देना चाहिए। अब बात करते हैं नीचे वाली बत्तियों की। तो दोस्तों ये बत्ती है कोने वाली, ये है आपके डीजल की, यानी कि ईंधन की। जब आपका ईंधन या डीजल तेल के हो, तो जब भी वो कम होगा ये आपको संकेत देगी, ये संकेत देगी कि आपका डीजल कम है, आपको इसमें डीजल ईंधन भरना चाहिए। तो दोस्तों अब बात करते हैं अगली बत्ती की। ये बत्ती है जो आपका ट्रांसमिशन है उसके ऑयल का प्रेशर हाई है, यानी कि ट्रांसमिशन ऑयल प्रेशर हाई है, अधिक है। तो दोस्तों अब बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में। ये ट्रांसमिशन ऑयल प्रेशर लो की बत्ती है, यानी कि आपके ट्रांसमिशन का जो ऑयल है उसका प्रेशर लो हो रहा है। अब बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में। तो दोस्तों ये बत्ती है ऑटो स्टॉप, यानी कि आपकी मशीन में ये बटन दे रखा है, अगर आप इसको इनेबल रखोगे, चालू रखोगे तो आपकी मशीन ऑटो स्टॉप हो जाएगी पाँच मिनट के बाद में। अब बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में। तो दोस्तों ये बत्ती आपको दिखाई दे रही है कि ये आपके एयर फिल्टर की बत्ती है। जब भी आपका एयर फिल्टर चौक होगा ये बत्ती आपको संकेत देगी कि आपका एयर फिल्टर चौक हो गया है। अब बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में। तो दोस्तों ये बत्ती है इंजन एरर की बत्ती, यानी कि जब भी ये बत्ती जलेगी आपको समझ लेना है कि आपके इंजन में कोई एरर आ रहा है, यानी कि कोई फॉल्ट आ रहा है, कोई तकनीकी खराबी आ रही है। तो दोस्तों अब बात करते हैं अगली बत्ती के बारे में। ये बत्ती है आपकी मशीन में जो ईंधन है, डीजल है, उसमें पानी की मिलावट है या नहीं है, तो ये उस पानी की मिलावट को दर्शाती है। अगर पानी है तो ये बत्ती आपको ज़रूर संकेत देगी। अब बात कर लेते हैं इन तीन बत्तियों की। आपको ई एस पी दिखाई दे रहा है, जो मीटर का जो एक कांटा है इसके नीचे। तो दोस्तों ई को मतलब, ई का मतलब है इको मोड और एस का मतलब है एस टी डी मोड और पी का मतलब है प्लस मोड। यानी इको मोड में बहुत ही कम डीजल खाएगी, आपका खर्चा बहुत कम होगा। और एस मोड में यानी कि मीडियम चलेगी, मध्यम जितनी चलनी चाहिए। और पी का मतलब है प्लस, यानी कि अत्यधिक तेज़ चलने वाली है, यानी कि बहुत हाई स्पीड में आपकी मशीन चलेगी अगर आप पी मोड पर चलाओगे तो। तो दोस्तों इससे ऊपर है एक और बत्ती आपको दिखाई दे रही है ऊपर में। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दें। साथ में नोटिफिकेशन का बेल आइकन भी दबा दें ताकि हम अगले वीडियो अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।